पती पत्नी के प्यार की अनोखी कहानी जिसके लेखक हैं अजय पांडे राधा और विसाल को आज तलाक के कागज मिल गए थे दोनों साथ ही कोट से बहार निकले दोनों के परीजन साथ थे और उनके चहरे पर विजय और सकून के निसान साब जलक रहे थे चार साल की लंबी लड़ाई के बाद आज फैसला हो गया था दस साल हो गए थे सादी को मगर साथ में छे साल ही रह पाए थे चार साथ साल तो तलाक की कारवाई में लग गए राधा के हात में दहेज के समान की लिष्ट थी जो अभी विसाल के घर से लेना था और विसाल के हाथ में गहनों की लिष्ट थी जो राधा से लेने थी साथ में कोट का ये आदेश भी था कि विसाल दसलाक रुपे की रासी एक मुस्त राधा को चुकाएगा राधा और विशाल दोनों एक ही टेम्पू में बैट कर विशाल के घर पहुँचे दहेज में दिये सामान की निसान देई राधा को करनी थी इसलिए चार वर्स बाद ससुराल जा रही थी आखरी बार बस उसके बाद कभी नहीं जाना था उदर सभी परीजन अपने अपने घर जा चुके थे बस तीन प्राणी बचे थे विशाल राधा और राधा की मा विशाल घर में अकेला ही रहता था मा बाप और भाई आज भी गाउं में रहते हैं राधा और विशाल का इकलोता बेटा जो अभी सात वर्स का है कोड के फैसले के अनुसार बालिक होने तक वे राधा के पास ही रहेगा विशाल महीने में एक बार उससे मिल सकता है घर में परिवेश करते ही पुरानी यादे ताजा हो गई कितनी मेहनत से सजाया था इसको राधा ने एक एक चीज में उसकी जान बसी थी सब कुछ उसकी आँखों के सामने बना था एक एक इट से धीरे धीरे बनते घरुंदे को पूरा होते देखा था उसने सपनों का घर था उसका कितनी सिद्दत से विशाल ने उसके सपने को पूरा किया था विशाल थका आरा सा सोफे पर पसर गया बोला लेलो जो कुछ भी चाहिए मैं तुझे नहीं रोगूंगा राधा ने अब गोड से विसाल को देखा चार साल में कितना बदल गया है बालों में सफेदी जहाकने लगी है सरीर पहले से आधा रह गया है चार साल में चहरे की रोनक गायब हो गई वे श्टोर रूम की तरफ बड़ी जहां उसके दहेज का अधिकतर सामान पड़ा था सामान ओल्ड फैसन का था इसलिए कबार की तरह श्टोर रूम में डाल दिया था मिला भी कितना था उसको दहेज परेम विभा था दोनों का घरवाले तो मजबूरी में साथ हुए थे परेम विभा था तभी तो नजर लग गई किसी की क्योंकि प्रेमी जोडी को हर कोई तूटता हुआ देखना जाता है बस एक बार पी कर बहग गया था विसाल हाथ उठा बैठा था उस पर बस वो गुस्से में माईके चली गई थी फिर चला था लगाने सिखाने का दोर इधर विसाल के भाई भावी उधर राधा की मा नोबत कोट तक जा पहुँची और तलाक हो गया ना राधा लोटी ना विसाल लाने गया राधा की मा बोली कहा ए तेरा सामान इधर तो नहीं दिखता बेज दिया होगा इस सारा भी ने चुप रहो मा राधा को न जाने क्यों विसाल को उसके मूँ पर सारा भी कहना अच्छा नहीं लगा फिर इस्टोर रूम में पड़े सामान को एक एक करके लिष्ट में मिलाया गया बाकी कमरों से भी लिष्ट का सामान उठा लिया गया राधा ने सिर्फ अपना सामान लिया विसाल के सामान को छुआ भी नहीं फिर राधा ने विशाल को गहनों से भरा बैग पकड़ा दिया विसाल ने बैग वापस राधा को दे दिया रख लो, मुझे नहीं चाहिए, काम आएगा तेरे मुसीबत में गैनों की कीमत पंद्रा लाग से कम नहीं थी क्यों, कोट में तो तुम्हारा वकील कितनी दफा गैने गैने चिला रहा था कोट की बात कोट में खतम हो गई रहा था वहां तो मुझे भी दुनिया का सबसे बुरा जानवर और सराभी सावित किया गया है सुनकर राधा की माने नाग भो चड़ाई, नहीं चाहिए, वो दस लाग भी नहीं चाहिए क्यों, कहकर विसाल सोफे से खड़ा हो गया बस योही, राधा ने मूँ फेर लिया इतनी बड़ी जिन्दगी पड़ी है, कैसे काटोगी, ले जाओ काम आएंगे इतना कहकर विसाल ने भी मूँ फेर लिया और दूसरे कमरे में चला गया सायद आखों में कुछ उम्रा होगा जिसे छुपाना जरूरी था राधा की माता जी गाड़ी वाले को फोन करने में व्यस्त थी राधा को मौका मिल गया वो विसाल के पीछे उस कमरे में चली गई वो रो रहा था अजीब सा मूँ बना कर जैसे भीतर के सैलाब को दबाने की जद्दो जहद कर रहा हो राधा ने उसे कभी रोते नहीं देखा था आज पहली बार देखा न जाने क्यों दिल को कुछ सकून सा मिला मगर जादा भावक नहीं हुई संदे अंदाज में बोली इतनी फिक्र थी तो क्यों दिया तलाक मैंने नहीं तलाक तुमने दिया दस्तकत तो तुमने भी किये माफी नहीं मांग सकते थे मोका कब दिया तुम्हारे घरवालोंने जब भी फोन किया काट दिया घर भी आ सकते थे हिम्मत नहीं थी राधा की मां आ गई वो उसका हाथ पकड़कर बहार ले गई अब क्यों मू लग रही है इसके अब तो रिस्ता भी खतम हो गया मां बेटी बहार बरामदे में सोफे पर बैटकर गाड़ी का इंतजार करने लगी राधा के भीतर भी कुछ तूट रहा था दिल बैठा जा रहा था वो सुनसी पढ़ती जा रही थी जिस सोफे पर बैठी थी उसे गोर से देखने लगी कैसे कैसे बचत करके उसने और विसालने वो सोफा खरीदा था पूरी सेहर में घूमी तब ये पसंद आया था फिर उसकी नजर सामने तुलसी के सूखे पोधे पर गई कितनी सिद्धत से देखभाल किया करती थी उसके साथ तुलसी भी घर छोड़ गई घबरा टोर बढ़ी तो वै फिर से उठकर भीतर चली गई मा ने पीछे से पुकारा मगर उसने अंसुना कर दिया विसाल बैड पर उल्टे मूँ पड़ा था एक बार तो से दया आई उस पर मगर वै जानती थी कि अब तो सब कुछ खतम हो चुका है इसलिए उसे भाउक नहीं होना है उसने सरसरी नजर से कमरे को देखा अस्वस्थ हो गया पूरा कमरा कहीं कहीं तो मकडी के चाले जूल रहे थे कितने सुनैरे दिन थे वो इतने में मा फिर आ गई हाथ पकड़ कर फिर उसे बहार ले गई बहार गाड़ी आ गई थी सामान गाड़ी में डाला जा रहा था राधा सुन सी बैठी थी विसाल गाड़ी की आवाज सुनकर बहार आ गया अचानक विसाल कान पकड़ कर घुट्नों के बल बैठ गया बोला मत जाओ, माफ कर दो प्लीज सायद यही वो सब्द थे जिने सुनने के लिए चार साल से तड़फ रही थी सब्र के सारे बांद एक साथ तूट गए राधा ने कोट के फैसले का कागज निकाला और फाड दिया और मा कुछ कहती उससे पहले ही लिपट गई विसाल से साथ में दोनों बुरी तरह रोते जा रहे थे दूर खड़ी राधा की मा समझ गई कि कोट के आदेस दिलों के सामने कागज से ज़्यादा कुछ नहीं कास उनको पहले मिलने दिया होता उसी रिष्टे की उम्र लंबी होती है जहां लोग एक दूसरे को समझते हैं प्रक्ते नहीं आपको यह कानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताए ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले धन्यवाद जाइन अजयो देखने के लिए जाए